हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं शिवांग भारद्वाज, स्वागत करता हूं आज की अपनी वीडियो में। दोस्तों वीडियो चल रही है 1000 क्वेश्चंस की सीरीज की, ये आपका part 5 है जो कि 101 क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन से दिखाऊंगा। पीछे के 100 नंबर क्वेश्चन तक के मैं आपको पुरानी वीडियोज में बता चुका हूं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहे हैं। जिसने नहीं देखे हैं वो पुराने चैनल, पुरानी वीडियोज में जाके मेरे चैनल पर देख सकता है। और इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि 30 क्वेश्चन मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो कोई भी क्वेश्चन स्किप मत करिएगा। और जो भी नए आए हैं चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोज आपको मिलती रह सकें। चलिए शुरू करता हूँ 101 नंबर से। कोल्ड स्टोरेज में सामान्यतः भंडारण तापमान। तो कोल्ड स्टोरेज में सामान्यतः भंडारण तापमान कितना रखा जाता है? माइनस एक डिग्री सेंटीग्रेड से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक भंडारण तापमान रखा जाता है। 102 नंबर है, हलर का प्रयोग किस लिए होता है? तो हलर का प्रयोग किस लिए होता है? धान से भूसी अलग करने के लिए हलर का प्रयोग किया जाता है। 103 नंबर है, किसी बिंदु का समानीत तल किससे ऊंचाई, गहराई अथवा ऊपर या नीचे होता है? तो किसी बिंदु का समानीत तल किससे ऊंचा नीचे होता है? मान्य आधार तल से ऊपर या नीचे रखा माना जाता है। 104 नंबर है आपका, हाइग्रोफिलिक मृदा वह होती है जो, हाइग्रोफिलिक मृदा कौन सी होती है? जल को सम्मोहित करती है। जो जल को सम्मोहित करती है वो हाइग्रोफिलिक मृदा होती है। 105 नंबर है, त्रिभुजाकार नाली के लिए फ्राउड संख्या किससे ज्ञात करते हैं? तो त्रिभुजाकार नाली के लिए फ्राउड संख्या ज्ञात करने का फार्मूला है आपका F equal to V under root two Y G Y से। इस फार्मूले से त्रिभुजाकार नाली की फ्राउड संख्या ज्ञात होती है। 106 नंबर है, गतिक श्यानता यानी कि डायनेमिक विस्कोसिटी की बीमा होती है। तो इसकी गतिक श्यानता की बीमा क्या होती है? M L power minus one T power minus one. एक सौ सात नंबर है, एक सबमर्सिबल पंप हो सकता है, कैसा हो सकता है? एकल चरणी पंप भी हो सकता है और बहुचरणी पंप भी हो सकता है, यानी एक सबमर्सिबल पंप दोनों तरह से हो सकता है। 108 नंबर है, स्लैब तथा बीम के लिए सामान्यतः कंक्रीट मिश्रण। तो स्लैब तथा बीम के लिए सामान्यतः कंक्रीट मिश्रण क्या रखा जाता है? ये 3 ग्रेड में होता है। ग्रेड 15 क्या होता है? 1 2 4 के अनुपात में होता है। ग्रेड एम ट्वेंटी क्या होता है? एक अनुपात तीन बटा दो अनुपात तीन होता है। ग्रेड एम ट्वेंटी फाइव क्या होता है? एक अनुपात एक अनुपात दो होता है।
अब 109 नंबर क्वेश्चन है, एक लैमिनर यानी कि पटलीय प्रवाह संबंधित होता है, किससे संबंधित होता है? धीमी प्रवाह गति से संबंधित होता है, द्रव का बिना अंदरूनी मिश्रण के आगे बढ़ने से संबंधित होता है और एंडीज यानी कि भंवर की अनुपस्थिति से संबंधित होता है। इन पॉइंटों से आपका जो पटलीय या लैमिनार प्रवाह है संबंधित रहता है। 110 नंबर है, एक समान प्रवाह यानी यूनिफॉर्म फ्लो होता है क्या? एक झुकी हुई अभिनलिका जिसका तल ढाल स्थिर हो, उसमें एक समान प्रवाह होता है। 111 नंबर है, मैनिंग्स रक्षता गुणांक यानी कि मैनिंग्स रफनेस कोफिशिएंट का मान घटता है। कब घटता है? पानी बहाव की गहराई बढ़ने से रफनेस कोफिशिएंट जो है वो घटता है। 112 नंबर है, क्रांतिक प्रवाह की स्थिति में वेग शीर्ष यानी वेलोसिटी हेड निम्न के बराबर होता है। तो क्रांतिक प्रवाह की स्थिति में किसके बराबर होता है वेलोसिटी हेड? पानी के प्रवाह की आधी गहराई के बराबर वेलोसिटी हेड होता है। 113 नंबर है आपका, अनाज भंडारण में अनाज के अधिक नमी वाले दानों को किस संरचना में रखना चाहिए? तो इसको हवादार भंडारण संरचना में रखना चाहिए। 114 नंबर है, भारतीय खाद्य निगम द्वारा आमतौर पर भारत में प्रयुक्त भंडारण बनावट। तो भारतीय खाद्य निगम द्वारा आमतौर पर जो है वो सीएपी भंडारण की बनावट बनाई गई है। 115 नंबर है, पानी का घनत्व होता है, पानी का घनत्व कितना होता है? 1000 किलोग्राम प्रति घन मीटर होता है। 116 नंबर है, गेहूं सुखाने हेतु तो हवा का अधिकतम तापमान कितना होना चाहिए? तो इसका हवा का जो अधिकतम तापमान होना चाहिए वो 60 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। 117 नंबर क्वेश्चन है, विशिष्ट ऊर्जा ग्राफ जो विशिष्ट ऊर्जा एवं बहाव की गहराई के मध्य बनाया जाता है किस अवस्था के लिए होता है? तो विशिष्ट ऊर्जा ग्राफ जो है वो स्थिर बहाव के लिए होता है, जो विशिष्ट ऊर्जा एवं बहाव की गहराई के मध्य बनाया जाता है। 118 नंबर है, आलू के भंडारण के लिए तापमान। तो आलू के भंडारण के लिए तापमान क्या होता है? नॉर्मली 10 डिग्री सेंटीग्रेड इसके लिए तापमान उपयुक्त रहता है, किंतु अगर हम आलू को लंबे समय के लिए प्रिजर्व करते हैं, लंबे समय के लिए भंडारित करके रखते हैं, तो 2 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान इसके लिए उपयुक्त रखा जाता है। 119 नंबर है, केंद्रीय भूमि सुरक्षा अनुसंधान केंद्र, तो केंद्रीय भूमि सुरक्षा अनुसंधान केंद्र कहाँ कहाँ है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देहरादून में है, चंडीगढ़ में है, छतर में है जो कि अब बंद हो गया है, कोटा में है, आगरा में है, बसद में है, उटकमंड में है, बेलारी में है आपका, जोधपुर में है, इब्राहिमपट्टनम में है। और उत्तर प्रदेश की भूमि समस्याओं को आगरा, कोटा व बसत ये तीन जगह देखा जाता है। तो आपके अगर केंद्रीय भूमि सुरक्षा अनुसंधान इनमें कि आ जाए कि इनमें से कहाँ कहाँ है, तो आप ये याद कर लीजिए दस जगह केंद्रीय भूमि सुरक्षा अनुसंधान केंद्र है। 120 नंबर क्वेश्चन है, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्र। तो भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है? बत्तीस दशमलव आठ आठ करोड़ हेक्टेयर, यानी thirty two point eight eight crore hectare जो है भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। 121 नंबर है, योजना आयोग ने भूमि संरक्षण परिभाषा कब दी? तो योजना आयोग आयोग ने भूमि संरक्षण परिभाषा 1942 ईस्वी में दी। 122 नंबर है, मृदा कणों को कितने भागों में बांटा गया है? तो मृदा कणों को तीन भागों में बांटा गया है। 123 नंबर है, खनिज पदार्थों का घनत्व। खनिज पदार्थों का जो घनत्व होता है वो 2.6 से 2.7 तक होता है। 124 नंबर है, कंकरीली मृदा का वास्तविक घनत्व। तो कंकरीली मृदा का जो वास्तविक घनत्व है वो 2.64 से है। दोस्तों ये क्वेश्चन मृदा, खनिज मृदा और कंकरीली मृदा के घनत्व का बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार अलग अलग एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, तो हो सकता है जेई के एग्जाम्स में भी आपके ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए। चलिए 125 नंबर क्वेश्चन है आगे आपका, चिकनी मृदा में या चिकनी मिट्टी में कितने प्रतिशत रंध्रावकाश पाए जाते हैं? तो चिकनी मिट्टी में जो रंध्रावकाश पाए जाते हैं लगभग 50% तक पाए जाते हैं। 126 नंबर है, केंद्रीय भूमि सुरक्षा बोर्ड यानी कि सेंट्रल सॉइल कंजर्वेशन बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो केंद्रीय भूमि सुरक्षा बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में हुई है। 127 नंबर है आपका, भारत में राज्य भूमि सुधार बोर्ड की संख्या कितनी है? तो भारत में राज्य भू भूमि सुधार बोर्ड की संख्या जो है वो 22 है।
128 नंबर है, कृषि विभाग संयुक्त राज्य अमेरिका ने मृदा कणों को कितने भागों में विभाजित किया है? तो कृषि विभाग संयुक्त राज्य अमेरिका ने मृदा कणों को 7 भागों में विभक्त किया है। 129 नंबर है, मृदा विकारों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो मृदा विकारों को भी 7 भागों में ही विभाजित किया गया है। 130 और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, प्रथम पंचवर्षीय योजना में भूमि संरक्षण के लिए कितने रुपए का प्रावधान किया गया? तो <clears throat> प्रथम पंचवर्षीय योजना में भूमि संरक्षण के लिए 1.6 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। दोस्तों ये 130 तक के क्वेश्चन हुए इस वीडियो में। आगे 1000 क्वेश्चंस हैं तो वीडियो भी कई सारी बन के आएंगी ही आएंगी, तो आप वीडियो के साथ बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए जिससे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रह सके। बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो के बारे में कुछ भी बताना चाहें कमेंट ज़रूर करिएगा। बाकी वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर करिए जिससे कि उन्हें भी इसका फ़ायदा मिल सके। बाकी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।